कोलकाता के RG Kar मेडिकल अस्पताल में trainee doctor के रेप और हत्या का मामला अभी भी चर्चा में बना हुआ है। पीड़िता के लिए न्याय की मांग करते हुए लगातार प्रदर्शन हो रहे हैं। इस बीच पीड़िता के पिता ने Kolkata Police को लेकर बड़ा बयान दिया है। पीड़िता के पिता का कहना है कि Kolkata Police ने जल्दबाजी में शव का अंतिम संस्कार कराकर मामले को दबाने की कोशिश की थी। उन्होंने आरोप लगाया कि Kolkata Police के एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने इस मामले के सामने आने के बाद हमें रिश्वत देने की कोशिश की थी। उन्होंने कहा कि Kolkata Police शुरुआत से ही इस मामले को दबाने की कोशिश कर रही थी। हमें बेटी का शव तक देखने नहीं दिया गया और घंटों पुलिस स्टेशन में इंतजार कराया गया। पोस्टमार्टम के बाद हमें शव सौंपा गया। इसी बीच एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने हमें रिश्वत देने की कोशिश की, लेकिन हमने इससे इनकार कर दिया। पीड़िता के परिजनों का कहना है कि अपनी बेटी को न्याय दिलाने के लिए वे जूनियर डॉक्टरों के प्रदर्शन में शामिल हुए। बता दें कि 10 अगस्त से ही पूरे बंगाल में प्रदर्शन हो रहे हैं। अलग-अलग क्षेत्रों से जुड़े लोग पीड़िता के लिए न्याय की मांग कर रहे हैं। मामले के तूल पकड़ने के बाद कलकत्ता हाईकोर्ट ने इस मामले की जांच CBI को सौंप दी थी। अब देखना यह है कि ये केस क्या मोड़ लेता है और क्या CBI इसे जल्द से जल्द सुलझा पाएगी।